Hello guys, welcome back, good morning. तो फ्रेंड्स चाय पी लीजिए, मैं अभी चाय पी रही हूँ सुबह सुबह और सुबह मैं चार बजे उठ गई थी, अभी तो सात बज रहे हैं तो ये मेरी दूसरी चाय है अभी, क्योंकि आजकल एग्ज़ाम लगे हैं बच्चों के तो बच्चे उठ जाते हैं जल्दी। तो चार बजे उठ गए थे बच्चे और वो बैठ गए थे पढ़ने तो एक बार तो हमने पाँच बजे चाय पी ली थी, चार बजे उठ के मैंने नहा धो के पहले पूजा वगैरह कर ली और उसके बाद हमने चाय पी। तो उसके बाद फिर अभी वो नहाने चली गई है तो अभी मैं दूसरी चाय पी रही हूँ अब, क्योंकि बाकी लोग उठे नहीं थे, दो नहीं उठे थे, खुशी और उसके पापा तो वो अभी उठे हैं तो उनके लिए चाय बनी तो थोड़ी सी मैंने भी बना ली अपने लिए कि थोड़ी सी मैं भी पी लेती हूँ साथ साथ में। तो फ्रेंड्स अभी मेरा झाड़ू हो चुका है और मैंने चपाती बना ली है। तो अब नहाने गई है कुशु और उसके बाद वो स्कूल के लिए तैयार होगी। तो अभी लंच वगैरह पैक करने को है, बाकी काम तो सुबह सुबह ही निपट जाता है, जल्दी उठ के सारा काम जल्दी जल्दी हो जाता है। तो अभी सारा काम मेरा हो चुका है, पूजा भी हो चुकी है, चपाती भी बन चुकी है और झाड़ू पोछा भी हो चुका है। तो अभी खुशी के पापा चले गए हैं नीचे दुकान में और सफाई वगैरह कर रहे हैं दुकान में। तो सेटिंग वगैरह शाम की बहुत होती है करने को, जो सामान निकाला होता है तो वो सारा सेटिंग करके सुबह और सफाई वगैरह काफ़ी काम होता है। तो वो भी सुबह पाँच बजे शॉप खोल देते हैं और फिर उसके बाद अपना न्यूज़पेपर पढ़ने बैठे होते हैं, न्यूज़पेपर आ जाता है तो वो दो तीन न्यूज़पेपर होते हैं, पंजाब केसरी और इधर सोसाइटी है, एक सोसाइटी वालों के भी होते हैं। तो वो दिव्य हिमाचल होता है और एक और होता है तो दो तीन न्यूज़पेपर जो भी आते हैं वो सारे पढ़ लेते हैं सुबह सुबह ही और साथ में टीवी चला होता है उनके तो अभी मैं पी रही हूँ चाय तो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये खट्टे घर से आए हैं और अब मैं इनका क्या करूँगी कि सबसे पहले तो मैं इनका ऊपर ऊपर से पतला पतला छिलका निकाल लूँगी, क्योंकि इसका जो छिलका होता है वो ऊपर का कड़वा भी होता है और थोड़ा हार्ड भी होता है। तो अगर हमें अचार भी डालना हो तो फिर वो थोड़ी कड़वाहट आ जाती है अचार में तो इसलिए इसका ऊपर का छिलका बिल्कुल पतला पतला सा छिलका निकालना है। पिलर से भी निकाल सकते हैं आप और छुरी से भी निकाल सकते हैं। और जो इसका रस होगा वो मैं इसमें, जो मैंने अदरक काट के डाला है डब्बे में, मैं इसमें डालूँगी। और बाकी जो इसका छिलका जो बचेगा, इसका गुद्दा और छिलका, उसका अचार डालेंगे। पर मैं इसका रस निकाल लूँगी पहले, क्योंकि इसमें रस बहुत ज़्यादा होता है तो ये बहुत ज़्यादा खट्टा अचार बनता है। तो इसका रस निकाल के और फिर इसको सुखा के दो तीन धूप लगानी है इसको तो जब ये अच्छे से सूख जाएगा फिर इसका अचार डालना है। तो अभी मैं छिलके निकाल रही हूँ और ये देखिए सारे छिलके मैंने निकाल दिए हैं इसके पतले पतले छिलके निकालने हैं, पूरा छिलका नहीं निकालना है।
और अब इसको दो पार्ट्स में कट करके पहले इसका रस निकाल लूँगी मैं। और फ्रेंड्स ये थोड़ा हार्ड है रस निकालने के लिए तो इसमें बहुत ज़्यादा ज़ोर लगेगा। और यहाँ पे धूप लग रही है काफ़ी तेज़ तो गर्मी लग रही है तो मैंने शॉल निकाल दिया साइड में। तो ये देखिए काफ़ी सारा रस इसमें से निकल रहा है और ज़ोर तो थोड़ा लगेगा पर रस इसमें काफ़ी होता है और इतने सारे खट्टे हैं तो सब में से काफ़ी रस निकलेगा। मैं दिखाऊंगी आपको कि कितना निकला और फिर उसमें अदरक वाले डब्बे में मैं इसको डालूँगी। और फ्रेंड्स साथ साथ में मैं इसके बीज भी निकाल रही हूँ क्योंकि खाते हुए, अचार खाते हुए जब वो बीज मुंह में आते हैं तो बहुत गंदा लगता है, तो इसलिए अगर पहले ही बीज निकाल दिए जाएँ तो अचार एकदम साफ़ सुथरा होगा। और फ्रेंड्स ये वीडियो बहुत लंबी जा रही थी तो मैंने इसकी स्पीड थोड़ा तेज़ कर दी थी। और ये देखिए कितने सारे इसमें बीज निकले हैं, इतना इसका रस नहीं निकला जितने बीज निकले हैं इसमें। और ये देखिए कितना रस भी काफ़ी निकल रहा है वैसे तो, पर बीज बहुत ज़्यादा निकले हैं और अगर इनको नहीं निकालते तो ये अचार में कितने गंदे लगते हैं। तो ये तो अच्छा हुआ कि मैंने पहले ही साथ साथ में इसको निकाल दिया। और इसका बीज और रस निकालने के बाद मैं इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँगी और उसके बाद इसमें हल्दी और नमक मिक्स कर दूँगी ताकि इसमें कड़वाहट ना आए और ये हमारा अचार सेफ़ रहे। तो उसके लिए मैं पहले ही इसमें हल्दी और नमक मिक्स करके फिर इसको धूप में सुखाने रखूँगी, क्योंकि अगर हम इसमें नमक और हल्दी पहले नहीं लगाते हैं तो ये अचार कड़वा भी हो सकता है। तो इसके लिए हमें पहले इसमें नमक हल्दी मिला के और फिर इसको सूखने के लिए रखना है।
तो फ्रेंड्स, इसको छोटे छोटे पीसेस में मैंने कट कर लिया है अभी। और ये देखिए, ये इसका सीज़न होता है, एक ठंड के सीज़न में ये खट्टे लगते हैं और तब हम इसका अचार भी डालते हैं, गर्मियों के लिए डाल के रखते हैं। और साथ में सर्दियों में इसकी धूपनी बनाते हैं, धूपनी बोलते हैं हम लोकल लैंग्वेज में। तो उसको, इसको ऐसे ही काट के और फिर उसमें नमक, मिर्च, मसाला, हरा धनिया सब कुछ मिला के और फिर जो हमारे उपले होते हैं, गाय के गोबर से जो उपले बनते हैं, उसकी जो आग होती है उसको रख के और फिर उसमें तेल डाल के इसको धुपनी देते हैं उसकी तेल की। तो वो हम धुपनी बोलते हैं लोकल लैंग्वेज में और वो बहुत ही टेस्टी बनती है और वो गर्म होती है, उससे बीमार नहीं होते। अगर हम उसको धुपनी बना के खाते हैं तो बीमार नहीं होते, तो वो बहुत अच्छी चीज़ होती है और सर्दियों में ज़्यादा खाते हैं हम लोग। तो अभी तो मैंने रखे नहीं है धूपनी बनाने को क्योंकि ये थोड़े से थे तो मैंने सारे ही अचार के लिए काट दिए हैं, लेकिन अभी फिर से मैं लेके आऊँगी तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि किस तरह से हम इसकी धूपनी बनाते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इतना सारा इसका रस निकला है और मैंने इसके बीज निकाल लिए साइड में और अब ये सारा जितना भी रस है उसको मैं डाल दूँगी अदरक वाले डब्बे में जो मैंने अदरक काट के डाला है। और ये अदरक का अचार बहुत ही टेस्टी बनता है इस खटाई डाल के इसमें। तो इसको आप पहले दिन डालो और अगले दिन खाना शुरू कर दो तो ये जल्दी खा सकते हैं आप इसको और बहुत ही टेस्टी लगता है मुझे। तो इसके बीच में हरी मिर्च डाल दो तो बहुत अच्छा होता है। और ये देखिए डब्बे में मैंने इसका रस डाल दिया है और ये इसमें अदरक में अच्छी तरह से मिल जाएगा, रच जाएगा और फिर ये बहुत टेस्टी अदरक बन जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पीसेस कट करके रखे थे छोटे-छोटे, तो इसमें मैंने हल्दी और नमक मिला दिया है अभी। और अब इसको अच्छे से मिला लेना है ताकि हर एक पीस में अच्छे से हल्दी और नमक मिल जाए और इसमें हवा ना लगे और ये कड़वा ना हो। तो मैंने अच्छे से इसमें और काफ़ी सारा नमक डाल दिया है। और अब मैं अदरक में नमक मिक्स कर रही हूँ ताकि इसमें भी अच्छा सा टेस्ट आ जाए। और फ्रेंड्स, ये जो थाली में बीज दिख रहे हैं तो इनको मैं गमले में डाल दूँगी और वहाँ पे पेड़ उग जाएँगे तो उसको हम निकाल के फिर घर में लगा सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको रख दिया है धूप में सूखने के लिए और अब इसको मैं दो तीन दिन इसी तरह से धूप में रखूँगी ताकि ये अच्छे से सूख जाए।
बना रही हूँ। फ्रेंड्स, ये है मम्मी के घर के अखरोट और ये अखरोट ऐसे हैं कि इनको तोड़ने के लिए कितने औजार चाहिए। देखो ये, फिर उसके बाद निकालने के लिए ये, तो ये बहुत ही हार्ड अखरोट है और बहुत मुश्किल से तोड़ने पड़ते हैं। तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको कि किस तरह से मैं निकालती हूँ इनको, और बिना सुई के तो ये निकलते नहीं हैं। इनको तोड़ने का स्टाइल क्या है।
और अब सुई का काम है, ये जो फंसा हुआ रह जाता है इसमें, ये ऐसे निकलता नहीं है। अगर इसको हम तोड़ेंगे तो ये पूरा चूरा चूरा बन जाएगा, इसलिए इसको सुई से निकाल देंगे ऐसे। ये देखिए, ये पूरा निकल गया सुई से। तो इस तरह से ये है इनको तोड़ने का तरीका। सुई लेके बैठो आराम से और फिर तोड़ो।
और फ्रेंड्स यहाँ पे कुशु बना रही है ड्राइंग और इसको बड़ा शौक़ है ड्राइंग बनाने का तो ये जो भी कुछ मिलता है वो बनाना शुरू कर देती है। तो अभी पता नहीं ये क्या बना रही है, बाद में दिखाऊंगी आप लोगों को। तो ये देखिए ड्राइंग बनकर तैयार हो गई है और मेरी वीडियो को एंजॉय कीजिए और फुल वॉच कीजिए।